Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक latest और एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पत्रकार Arzoo kazmi जी को, उनके स्पेशल गेस्ट होंगे जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट Sajid Tarar साहब, जो कि खासकर भारत और पाकिस्तान के रिश्तों पे गहरी पकड़ और जबरदस्त नॉलेज रखते हैं। और ये दोनों ना सिर्फ बात करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के बारे में, बल्कि आप जानते हैं कि अगले महीने हमारे देश में लोकसभा के इलेक्शंस होने जा रहे हैं, उस पर भी चर्चा होगी और बात करेंगे भारतीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी पर। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
हैं जी Sajid Tarar साहब, बहुत शुक्रिया सर आज आप आए, thank you so much.
My pleasure, thank you, thank you so much.
Sir कई चीजें चल रही हैं, इलेक्शंस भी हैं भारत में, उसके साथ साथ पाकिस्तान में आईएमएफ भी है और आईएमएफ के ऑफिस के बाहर पीटीआई वाले जो हैं वो प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। शहबाज गिल इमरान खान के बड़े चहीते वो भी दिखाई दे रहे हैं और इमरान खान उस चीज को सपोर्ट भी कर रहे हैं। इस तरह की कई चीजें जो चल रही हैं उसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं सबसे पहले तो आ, आ, मैं आ, भारत के इलेक्शन, क्योंकि इलेक्शन का आज उन्होंने डेट दी है अभी उन्होंने कि सेवन फेजेस के अंदर इलेक्शन होंगे, अप्रैल से नाइनटीन अप्रैल से, और उसके बाद रिजल्ट निकलेंगे जून तक, फोर्थ जून तक। जो सबसे बड़ी बात उसमें छह हफ्ते की मैराथन होगी, बहुत बड़े बात, सात सौ मिलियन लोग वोट डालेंगे जो कि अमेरिका, रशिया और ईयू की आबादी के बराबर मैं समझता हूं। और सबसे बड़ी जो स्टेटमेंट है जो मैं समझूंगा मेरे लिए, मैं समझता था वेरी नाइस, राजीव कुमार हैं जो कि इलेक्शन कमीशन के इंचार्ज हैं, उन्होंने कहा कि हम जमहूरियत को हिंदुस्तान के हर कोने में ले जाएंगे। मैं समझता हूं बहुत बड़ी स्टेटमेंट उन्होंने दी है। दो बीजेपी टोटल सीटें पाँच सौ फाइव हंड्रेड फोर्टी थ्री और बीजेपी ने 2019 में तीन सौ तीन सीटें जीती थी। पंद्रह मिलियन इसके इलेक्शन के वर्कर होंगे। मैं समझता हूं कि जमहूरियत की इतनी दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत की एक जिंदा मिसाल है। और आज से कुछ दिन पहले ही इलेक्टोरल इलेक्टोरल बॉन्ड का ऐलान किया था, वो भी मैं समझता हूं कि एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि उसके बाद, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी बाईस हजार बॉन्ड थे उनके, और ट्रांसपेरेंसी के हवाले से बारह सौ बासठ डोनर थे, बारह हजार करोड़ रुपीस, 1.5 बिलियन डॉलर जो था वो इकट्ठा किया गया। आधे से ज्यादा रकम है वो सिर्फ बीस लोगों ने दी थी। इसमें सबसे ज्यादा खबरों के जो मरकज बने रहे हैं वो लॉटरी किंग हैं, जिनके बारे में कहा गया था सेंटियागो मार्टन, जिनकी गेम, गेमिंग और हॉस्पिटैलिटी की ऑर्गेनाइजेशन है, वो इंटरनेशनल खबरों का भी निशाना बने रहे। लेकिन और उसके बारे में देखिए आजकल फेक न्यूज भी बहुत ज्यादा है। सबसे ज्यादा बॉन्ड जो है वो बीजेपी, अल्टीमेटली वो रूलिंग पार्टी है, ये तो अंडरस्टूड था, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा जो एलिगेशन यही लगाई गई है कि पैसा लोगों ने देकर फेवर्स ली हैं उसके हवाले से। लेकिन ये तो एक अंडरस्टूड सी बात है, कोई नॉन प्रॉफिट तो नहीं ना, ये जो भी जो भी होगा इन्फ्लुएंस के लिए लोग जो बांड खरीदते हैं। लेकिन इसमें जो खूबसूरती की बात है कि एटलीस्ट लोगों के सामने हर चीज़ स्याह सफ़ेद मौजूद है। ये मैं समझता हूँ बहुत बड़ी अचीवमेंट है इसके हवाले से। मोदी साहब अपनी तीसरी टर्म इसको एंजॉय करेंगे। तिहत्तर साल एज होगी मोदी साहब की जब वो ये जीतेंगे। जवाहरलाल नेहरू जो कि इंडिपेंडेंस के हीरो थे, उनको उन, उन्होंने तीसरी दफा जो थी वो अपनी टर्म जीती थी। उसके बाद मोदी साहब एक दूसरे भारत के लीडर होंगे जितना कुछ कर पाएंगे। मैं समझता हूं कि ये जमहूरियत के लिए एक बहुत बड़ा टेस्ट भी है, बहुत बड़ी मिसाल भी मौजूद है और दुनिया को इससे सीखना चाहिए, सीखना होगा, इसको देखना होगा। मोदी साहब एक नई तारीख रकम कर रहे हैं भारत के हवाले से, तरक्की के हवाले से। 8.4% ग्रोथ जो है वो एक, एक वाकई ही एक जिंदा मिसाल है। जिस कंट्री में मैं बैठा हूँ वहाँ की जो ग्रोथ ग्रोथ है 2.1% पे है, तो इट्स अ रिमार्केबल अचीवमेंट और आ, मुझे इस चीज़ पे बड़ी खुशी है कि it will be very interesting, क्योंकि मेरा सब्जेक्ट मैटर है पॉलिटिकल साइंस और मैं जमहूरियत को और पॉलिटिकल साइंस को इन चीज़ों को देखता रहता हूँ। अब दूसरी बात करते हैं जो आपने आईएमएफ की बिल्डिंग के सामने हमारे पीटीआई के लोगों का एहतजाज जो है वो भी एक बहुत बड़ी खबर बन के सामने आया। मैं सबसे पहले तो आपके देखने वालों को बताना चाहूंगा कि आईएमएफ की बिल्डिंग इज वेरी बड़ी यूनिक लोकेशन पर मौजूद है। व्हाइट हाउस से तीन तीन चार ब्लॉक के फासले पे, वर्ल्ड बैंक एक ही गली में बिल्कुल कोने में सामने है, स्टेट डिपार्टमेंट चार पांच ब्लॉक है वहां से, और उसके सामने हमारे पाकिस्तानी बच्चे लोग जो हैं वो पाकिस्तान के झंडे नहीं लेकर ज्यादा थे। वहां पे हेट्रेड की तस्वीरें, पाकिस्तान के सियासी लीडरों की तस्वीरें और पाकिस्तानी आर्मी के जनरल्स की तस्वीरें, और फिर एक भाई साहब थे वहां पे, वो एक स्पीकर लेकर अपना, मेरा मकसद है कोई अच्छे अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहे थे, इन्होंने अपनी घर की डर्टी लॉन्ड्री जो है वो सारी दुनिया को दिखाई है, जो कि मैं उसकी मजम्मत करूंगा। आपका इंटरनल मैटर है, ये इसको पाकिस्तान में ही रहना चाहिए। और दूसरा बिलखसूस आईएमएफ ने आपको इसका बड़ा खरा सा जवाब दे दिया है पहले ही कि वी आर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, हम और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। बल्कि मैं हैरान हूं कि क्यों ए, आ, हमारे जो मुर्शिद पाक हैं वो ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट हैं और उनको यही नहीं पता था कि IMF is not a relevant organization या डिपार्टमेंट जिसको आप राब्ता करें। वो आईएमएफ की हिस्ट्री ऐसी नहीं है, वो अपोजिशन पार्टीज के साथ डील नहीं करते, वो तो स्टेट टू स्टेट रिलेशनशिप होते हैं, वो तो एक बैंक है, वो तो एक अपना अपना वो एक फिजिबिलिटी देखकर वो आपको लोन देते हैं, आपसे कम्युनिकेशन वो क्यों करेंगे, उनका तो स्टेट ऑफ पाकिस्तान के साथ रिलेशनशिप है। दूसरी यहाँ पे आजकल एक जो खबर है वाशिंगटन डीसी के हवाले से कि कांग्रेशनल एक हियरिंग हो रही है जिसमें डेविड लू साहब को मेरे पीटीआई के लौंडे लपाड़ों ने दोबारा जिंदा कर दिया है कि 20 मार्च को हियरिंग होगी और वो आके कांग्रेस के सामने अपनी स्टेटमेंट देंगे। अब मेरे बच्चे ट्विटर पे जो मसरूफ रहते हैं, एक तो आपके पाकिस्तान के अंदर ट्विटर वैसे ही बंद है, तो आजकल बच्चे छुट्टियां बना रहे होंगे, जो एक लाख पच्चीस हजार बच्चे पीटीआई ने तनख्वाह के ऊपर रखे थे, आजकल वो छुट्टियां मना रहे हैं जिनके हर एक के पांच पांच जाली अकाउंट हैं और उर्दू पे वो एंजॉय करते हैं, दूसरी किसी लैंग्वेज के अंदर वो कम्युनिकेट नहीं कर सकते। आजकल वो छुट्टियां मना रहे होंगे रमजान के हवाले से क्योंकि ट्विटर बंद कर रखा है। लेकिन मैं ये आपको अपडेट करना चाहूंगा कि बीबीसी ने कल उसके ऊपर एक बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा है जिसके अंदर हुसैन हक्कानी साहब ने अपने कमेंट्स दिए और उसके बाद माइकल केगलमैन हैं जो विल्सन इंस्टीट्यूट के साथ अटैच हैं, उन्होंने और और भी कुछ लोगों ने उसमें अपने ख्यालात का इजहार किया है। उन्होंने सबसे पहले, और मेरा भी इसी बात, मैं उनसे एग्री करता हूं कि ये जो हियरिंग हो रही है, एक तो ये सिर्फ और सिर्फ जो पीटीआई एक लंबे चौड़े डॉलरों के जरिए बोरियां भर भर के यहाँ पे कांग्रेसमैनों सेनेटरों के ऊपर इस वक्त वो उनको दे रहे हैं। दुख के साथ मैं ये कहूंगा कि पचपन जलसे किए मेरे मुर्शद ने एंटी अमेरिकन, वो साइफर निकाल निकाल के डेविड लू को के जिम्मे से कहते रहे कि मेरी रजीम चेंज कर दी। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूंगा रजीम कंट्रीज इस तरह चेंज बता के नहीं करते। मैं बताना चाहूंगा जब एम्बेसडर साहब हमारे बैठे थे उस वक्त उनके साथ स्टाफ बैठ के नोट्स ले रहा था। डेविड लू आंखों से अंधे नहीं है, वो देख रहे थे कि लोग नोट्स ले रहे हैं। इस तरह नहीं रजीम बता के चेंज नहीं की जाती। चलिए ठीक है, अगर चेंज की है, दुश्मन है अमेरिका आपका दुश्मन है, तो आज आपने यहाँ पे लॉबी फर्में क्यों हायर कर ली आपकी सपोर्ट के लिए? आज अमेरिकन कांग्रेसमैनों और सेनेटरों की मिन्नतें तरले आप क्यों कर रहे हैं फिर, अगर अगर अमेरिका आपके खिलाफ है तो? फिर बिल्कुल बिल, और दूसरा आरजू आपने बिल्कुल कहा एक और बात, इसको गोहर जो आपके गोहर साहब हैं पीटीआई के हैं, उन्होंने इनसे ला ताल्लुकी का इजहार किया है कि हमें नहीं पता ये पीटीआई अमेरिका जो है वो हमारा हिस्सा नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि उन्होंने पाकिस्तान में रहना है। मुर्शद पाक ने भी कंट्राडिक्टरी स्टेटमेंट दी है। मुर्शद पाक ने मुझे, उन्होंने प्रेस को ये जरूर कहा, उन्होंने कहा कि मुझे पता है कि आईएमएफ के सामने बच्चे इकट्ठे थे, लेकिन मुझे ये नहीं पता गालियां किस किस को दी, उन्हें ये नहीं पता कि वो क्या किया है। ये भी एक अजीब सी बात है। चले
सर उन्हीं के एक मोहित पीरज़ादा साहब का भी तो वीडियो बड़ा वायरल हो रहा है जिसमें वो कह रहे हैं, बल्कि मोदी सरकार को वो कह रहे हैं कि जी कोई बातचीत ना की जाए पाकिस्तान से।
तो पहले कौन सी हो रही है भाई? मोहित साहब को पहले नहीं पता कि ताले लगे पड़े हैं यार, पहले ही बातें नहीं होती।
हम्म।
और आप तो खुद अमेरिकन सिटीजन, आप क्यों परेशान हो रहे हैं? और आपने खुद आपकी स्टेटमेंट लोगों को ये भी पता है कि आपने कहा कि मेरे वालिद साहब को चाहिए था उन्नीस सौ पचपन में चौबीस, उन्नीस सौ चौवन पचपन में पाकिस्तान छोड़ देते जब उन्होंने एमबीबीएस किया था। और लेकिन देखिए लोगों को इस तरह, और आप, आप तो मोदी जी की बात यूरोपियन यूनियन को भी तो कह रहे हैं ना कि पाकिस्तान के साथ जो है वो उसका स्टेटस खत्म किया जाए। और देखिए इसमें आरज़ू, मैं एक चीज से एग्री करूंगा, भारत, हालांकि भारत के अंदर से कुछ आवाजें ऐसी भी आई थी जो मैं एग्री कर, उन्होंने कहा आज तक भारत पाकिस्तान आर्मी को इतना डैमेज नहीं कर पाया जितने घर के लौंडे लपाड़े जो हैं वो घर के चिराग से आग लगा दी, घर के आग से। कहते हैं मुर्शिद नहीं तो पाकिस्तान जहन्नम में जाए, आग लगा दो ऐसे पाकिस्तान को जहां मुर्शिद नहीं है। इनके लिए इतला के लिए अर्ज था, लोग इससे ज्यादा पागल थे भुट्टो के लिए भी। मैं बताना चाहूंगा आपको, भुट्टो के लिए भी किसी एक बंदे ने मट्टी का तेल लगा के आग भी लगाई थी एक दो लोगों। आपको अभी कोड़े नहीं लगे जो कि मेरे ख्याल में नौ मई के लोगों को लगने चाहिए। मेरे ख्याल में मैं तो यहां तक बिलीव करता हूं कि उसमें जिन लोगों ने स्टेट के ऊपर हमला किया, बिलखसूस जो कोर कमांडर लाहौर है ना, वो एक वो वो कोर कमांडर था जो इंडिया के बॉर्डर के ऊपर की कोर को लीड कर रहा था और उसकी पतलून को बाहर निकाल कर तो मेरे मुर्शिद के भांजे ने आग लगाई थी और तालियां बजी थी वहां। उसने बताया वेस्ट साइज बताया गया था कोर कमांडर का, ये देखें जी कितना मोटा है कोर।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी और Sajid Tarar साहब का ये पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और उनके एनालिसिस सुन के आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा, जहां पे इन दोनों ने ना सिर्फ बात की हमारे प्यारे देश भारत के बारे में। हम जानते हैं कि अगले महीने बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकसभा इलेक्शंस होने जा रहे हैं, तो आप किसको वोट करने जा रहे हैं, आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और हम जानते हैं कि मोदी जी तीसरी बार इतिहास लिखने जा रहे हैं, मोदी जी तारीख में अपना नाम दर्ज करवा देंगे। और दूसरी अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के हालात ऐसे हैं कि पाकिस्तान के जो सबसे मशहूर पत्रकार हैं मोहित पीरजादा, वही भारत को लिख रहे हैं, वही मोदी जी को अपील कर रहे हैं कि पाकिस्तान की कोई मदद ना करें। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आप किसी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।